Welcome friends, देखो जनरल साइंस पे हम आज वीडियो लेकर आए हैं। जनरल साइंस का जो JK POLICE Sub inspector का सिलेबस है उसमें जनरल जनरल साइंस मेंशन की हुई है, सिलेबस को डिवाइड नहीं किया गया है, ठीक है। तो अब आपको क्या करना चाहिए, तो आपको मैं थोड़ी सी एक चीज़ बता दूँ कि अभी जो पेपर हुआ है यहाँ पर फाइनेंस अकाउंट इस असिस्टेंट का, इसकी जो क्वेश्चन आए हैं वो दस क्वेश्चन, तो उनको हम थोड़ा सा अगर हम एनालाइज कर ले तो किस तरह का पेपर आ सकता है, क्या ब्रेन जो माइंडसेट है अभी JKSSB का साइंस की तरफ, तो उसको हम देखते हुए आपको बताएं कि किस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको ये टेन क्वेश्चंस के बारे में बता दूं। यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा गया था, तो मैं क्वेश्चन को ज़्यादा नहीं लूँगा, कंसेप्ट कौन सा लगा हुआ है तो वो मैं बात करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर बात चल रही थी कि वो कौन सा ऑर्गेनिज्म है जो डैमेज करता है होस्ट को। तो यहाँ पर पॉपुलेशन इंटरेक्शन से क्वेश्चन आया हुआ है, तो होस्ट को डैमेज करने वाला है पैरासिटिक, ठीक है। तो ये आपको बता दूं, सेप्रोफाइट जो होते हैं जो डेड प्लांट्स एनिमल्स पे फीड करते हैं, और सिम्बियोटिक होता है जो एक एसोसिएशन दो ऑर्गेनिज्म के बीच में जो दोनों एक दूसरे को बेनिफिट दे रहे होंगे, इस एसोसिएशन को सिम्बियोटिक एसोसिएशन कहते हैं। ऑटोट्रॉफ्स ग्रीन प्लांट्स होते हैं जो खुद अपना फूड बनाते हैं फोटोसिंथेसिस की मदद से। तो ये चारों पॉइंट आपको याद रखने हैं। इसके बाद हम बात करें which of the following is not a decomposer. तो ये क्वेश्चन इको सिस्टम से आया हुआ है, डिकम्पोजर कौन सा नहीं है। आपको पता है डिकम्पोजर कौन से होते हैं। मेजरली जो हम बात करें डिकम्पोजर जो है अपने फंजाई एंड बैक्टीरियाज होते हैं जनरली, सबसे ज़्यादा जो है फंजाई तो है ये डिकम्पोजर, और बैक्टीरिया भी होता है। अगर हम कुछ इंसेक्ट भी यहाँ पर देखने को मिलते हैं, अर्थवर्म भी डिकम्पोजर की लिस्ट में आता है। यहाँ पर पूछा गया कौन सा नहीं है, तो हयानाज जो है ये is not a decomposer, एक स्कैवेंजर है, तो डिकम्पोजर नहीं है ये अनाज। तो यहाँ पर डिकम्पोजर कंसेप्ट भी आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा, ठीक है। मैं आपके लिए वीडियोस ले आऊँगा इस इन टॉपिक्स पे, तो फिर भी थोड़ा सा हम एनालाइज कर दें। फिजिक्स की मैं यहाँ पर बात अभी नहीं करूँगा। डिजीज़ कॉज बाय वाटर, तो यहाँ पर डिजीज़ जो है इन्फेक्शियस डिजीज़ होगी, या आपको बात करें हम नॉन इन्फेक्शियस डिजीज़ होगी, या हम बात करें कम्युनिकेबल और नॉन कम्युनिकेबल डिजीज होगी। तो डिजीज़ जो है या बैक्टीरियल और वायरल और प्रोटोजोनल डिजीज है, तो इस तरह की डिजीज़ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो डिजीज़ पे मैंने एक वीडियो बनाई हुई है और भी हम इस पर वीडियो लाने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर पूछा गया कि water contamination disease, disease which is cause by water contamination, पानी से कौन सी डिजीज फैलती है, पानी की कंटामिनेशन। तो डायरिया जो है यहाँ पानी के थ्रू फैलती है, ठीक है। तो इसके बाद बात करें which is only non metal that react with the air to form the oxide burning. तो मेटल और नॉन मेटल से क्वेश्चन पूछने के चांसेस बनते हैं। तो मैं आपको एक्चुअल में जो क्विक रिवीजन सेट लाऊंगा साइंस पे, मैंने बहुत सारे लाए हैं, उसको आप एक बार देख सकते हो। दस बारह मैंने मॉक टेस्ट प्रोवाइड किए हैं विद एक्सप्लेनेशन, उसको एक बार आप प्लेलिस्ट में जाकर देख लें। उसके बाद कुछ की जो बात है हम आगे देखेंगे कि क्या चीज़ बचती है, तो वो हम उसको लाएंगे। तो यहाँ पर वाइट फास्फोरस आंसर है, तो इसका इस पर भी हम ये टॉपिक लाएंगे कि भाई क्या क्या चीज़ें इसमें कवर करनी है। तो एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता दूँ यहाँ पर, वो ये है कि विटामिन से क्वेश्चन ज़रूर आता है। देखो विटामिन टोटल पूरी कंप्लीट विटामिन का जो कंसेप्ट है वो मैंने बहुत कम पाँच या छः मिनट में कवर किया है। आप हमारी साइंस की वीडियो प्लेलिस्ट में जाकर देखें विटामिन की, तो वहाँ पर कंप्लीट आपको विटामिन की इन्फॉर्मेशन मिलेगी। तो यहाँ पर बेरी बेरी डिजीज़ के बारे में पूछा गया था, तो बी टू से होती है बेरी बेरी, ठीक है। तो बाकी आप पूरी विटामिन के साइंटिफिक नाम हो गए, इनकी डिफिशियंसी से जो डिजीज़ होती है, ये एक बार बिल्कुल क्लियर करना है, क्योंकि एक क्वेश्चन इससे डेफिनेटली बनता है। एक क्वेश्चन बड़ा मायने रखता है, मैं आपको पहले बता रहा हूँ, एक क्वेश्चन से बहुत कुछ हो जाता है, ठीक है। तो ये ताकि एक क्वेश्चन आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा भाई, बिल्कुल मिलेगा। Which is the following incorrect with respect of properties charcoal. तो प्रॉपर्टीज ऑफ चारकोल होंगे, किसी भी चीज़ की प्रॉपर्टीज जो है या फिजिकल केमिकल प्रॉपर्टीज, तो ये भी हम इसमें लाएंगे। तो यहाँ पर फिलहाल के लिए it has lower caloric value than wood, तो ये चारकोल की प्रॉपर्टी थी। इसके बाद बात करें अमंग द फॉलोइंग डिस्ट्राइज, देखो ओजोन लेयर पे जो है हमने वीडियोस अपलोड करनी है, अभी साइंस की कर चुका हूँ, उसमें ब्रीफली डिस्क्राइब किया हुआ ओजोन की दो चार चीज़ें आपने याद रखनी है। एक, ओजोन लेयर किसकी वजह से डिप्लीट होता है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन की वजह से। ओजोन लेयर की दूसरी बात करें कहाँ पर है, स्ट्रेटोस्फीयर जो है एटमॉस्फेयर की सेकंड लेयर में है, पंद्रह से पच्चीस या तीस किलोमीटर के बीच में है अप्रॉक्सीमेटली। तो ये कुछ चीज़ें। और ओजोन होल कहाँ पर देखने को मिला है, अंटार्कटिका के ऊपर, ठीक है। फरमैन ने ओजोन होल बताया अठारह सौ पचासी में। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, ओजोन लेयर की जो थिकनेस है, ओजोन लेयर की जो थिकनेस है वो कैसे मेजर की जाती है, सॉरी ओजोन लेयर की जो थिकनेस है वो कैसे मेजर की जाती है, ओजोन लेयर की थिकनेस मेजर की जाती है डॉबसन यूनिट में, ठीक है। तो ये भी आपने याद रखनी है कुछ चीज़ें, ठीक है। ओके, क्लोरोफ्लोरोकार्बन कहाँ से रिलीज़ होता है, ये रेफ्रिजरेटर के जो कूलर्स होते हैं, कूलेंट्स होते हैं रेफ्रिजरेटर फ्रिज के अंदर, उससे या बर्निंग ऑफ कार सीट्स वगैरह से रिलीज़ होता है। तो इस पर जो प्रोटोकॉल्स आए हैं, जैसे कि क्योटो प्रोटोकॉल हो गया, इस तरह के मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, दो प्रोटोकॉल्स आए थे जो इसके रिलेटेड है ओजोन लेयर, ये सारी चीज़ें हमने कवर की है मॉक टेस्ट के अंदर, वो आप वॉच कर सकते हैं। तो कुछ चीज़ें ओजोन लेयर के बारे में आपको क्लियर रखनी है। उसके बाद रिड्यूसिंग एजेंट की बात करें तो जिंक एक रिड्यूसिंग एजेंट है। तो ये कुछ टॉपिक हैं जो साइंस बहुत ब्रॉड सब्जेक्ट है, तो इसमें से हम ये नहीं कह सकते कि भाई जो हम पढ़ाएंगे वही क्वेश्चन आएंगे, लेकिन इतना है कि आप चार पांच क्वेश्चन आपको यहाँ से मिलने की कोशिश दिलवाने की कोशिश करेंगे हम। तो आप मॉक टेस्ट सारे विजिट करें वहाँ पर प्लेलिस्ट में। उसके अलावा फ्यूचर में जो क्विक रिवीजन सेट लाएंगे उनमें इन टॉपिक की जो बैकग्राउंड है पूरी कवर करने की कोशिश करेंगे। वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, टेलीग्राम, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसको भी ज्वाइन कर लें। Thank you for watching.